हेलो स्टूडेंट्स, तो पिछली वीडियो में हमने जैसे बात की थी Electromagnetic Spectrum की, कि Electromagnetic Spectrum में कौन-कौन से बैंड्स होते हैं और कौन-कौन सी वेव्स होती हैं। तो उसी चीज़ को अब हम आगे लेके जाने वाले हैं। हम देखेंगे कि वो वेव्स को हमें याद कैसे रखना है और उन वेव्स को याद रखने के साथ-साथ उन वेव्स का कहाँ-कहाँ पे हम किस-किस तरीकों से यूज करते हैं, आज हम उसको और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज आती है कि इतने सारे वेव्स के नाम हैं, इनको हम फ्रिक्वेंसी वाइज या फिर वेवलेंथ वाइज कैसे याद रखें। तो इसके लिए मैंने एक बहुत सिंपल सा आ, एक फॉर्मूला बनाया है जिसको आप याद रख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि वेव्स की मैंने कौन-कौन सी वेव्स की बात की थी, वेव्स थी हमारी सबसे पहली जो वेव थी वो थी कौन सी, रेडियो वेव्स। दूसरी वेव्स कौन सी थी, माइक्रोवेव। रेडियो वेव्स कौन सी वेव्स थी, जिनकी वेवलेंथ बहुत ज्यादा थी। उसके बाद जो उससे जो शॉर्टर वेव्स है वो कौन सी है, माइक्रोवेव्स। उसके बाद कौन सी आती है, इंफ्रारेड, इंफ्रारेड वेव्स। और उसके बाद कौन सी है, विजिबल। विजिबल कौन सी होती है, जो जिसको हम देख सकते हैं। राइट now हम जिस चीज को देख रहे हैं, जिस सारी चीजों को जिस वेव्स के थ्रू देख रहे हैं, वो कौन सी लाइट है, विजिबल लाइट है। उसके बाद हमने बात की थी अल्ट्रावायलेट की। अल्ट्रावायलेट की जब बात की थी तो हमने बताया था कि अल्ट्रावायलेट रेज जो होती है वो कैसी होती है, बहुत ज्यादा ही खतरनाक होती है। क्या हमको इनका यूज करना चाहिए? इनका यूज होता है बट प्रिकॉशंस के साथ, ठीक है। एक्स रेज की भी हमने बात की थी और लास्ट रेज जो है वो कौन सी है, गामा रेज। तो ये तो वो रेज हुई जिसकी हमने कल बात की थी, ठीक है। अब इनको याद करने का सिंपल सा एक फॉर्मूला बताती हूँ आपको। आपको फर्स्ट वर्ड याद रखना है इस पूरे सेंटेंस का। तो पहला वर्ड क्या है, rabbits. Rabbits meets, first word याद रखिएगा, first words, rabbit meets in, rabbit meets in very unusual. अभी आपको समझ में आएगा कि मैं ऐसी अनयूजुअल सी लाइन क्यों लिख रही हूँ। Unusual, rabbit meets in a very unusual expensive, expensive, expensive. और लास्ट हमारी कौन सी रेज है, गामा रेज, तो उसके लिए गार्डन्स। देखिए जरा, रैबिट्स का R for radio waves, M for microwaves, I for infrared waves, V for visible waves, U for, U किसके लिए है? अल्ट्रावायलेट रेज। एक्सपेंसिव में एक्स है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ई नहीं है एक्स है, इसीलिए मैंने एक्स बड़ा करके यहाँ पे दिखाया है आपको कि आप कंफ्यूज ना हो जाए, ई नहीं क्या है, X. X for X rays and G for gamma rays. तो rabbits meets in very unusual expensive gardens. अगर आप ये लाइन याद रखते हैं तो आपको ये सारी वेव्स क्या हो जाएंगी, याद हो जाएंगी, ठीक है। तो पिछली क्लास में हमने देखा था फ्रीक्वेंसी के बारे में, फ्रीक्वेंसी के हिसाब से हमने क्या किया था, देख लिया था कि कौन सी वेव की कितनी फ्रीक्वेंसी होती है। अब हमको क्या करना है, हम इसको एक बार वेवलेंथ के फॉर्म में भी देख लेते हैं। देखिए ये वेवलेंथ जो है वो छोटी होती जा रही है, छोटी होती जा रही है, छोटी होती गई। वेवलेंथ दिख रहा है आपको कि ये इसकी जो लेंथ है वो ज्यादा है और ये जो है वो कम है। ये मैंने वेवलेंथ के फॉर्म में दिखाया है। वेवलेंथ की फ्रीक्वेंसी की बात हमने कर ली थी, तो अभी हम बात करने वाले हैं इनकी वेवलेंथ की। वेवलेंथ कितनी कितनी होती है, तो ये सबसे पहले स्टार्टिंग में हमने बड़ी वेव दिखाई है जो कि है रेडियो वेव। तो जो रेडियो वेव होती है उसकी वेवलेंथ होती है ten to the power ten to the power three. मैं जितनी भी यहाँ पे वेवलेंथ की बात करूंगी ये सारी मैं मीटर्स में कर रही हूँ, ठीक है। मैं किस में करने वाली हूँ, मीटर्स में करने वाली हूँ। ये है रेडियो वेव जिसकी कितनी है वेवलेंथ है ten to the power three metres. Ten to the power three मतलब किलोमीटर्स में होगी ये वेव्स, बहुत लंबी लंबी वेव्स है रेडियो वेव्स। अब इसके आगे कौन सी वेव है, ten to the power minus two, ठीक है, छोटी हो गई। कौन सी वेव है ये, रेडियो के बाद कौन सी आती है, माइक्रो। तो ये माइक्रोवेव्स है, थोड़ी सी रेडियो से छोटी, ठीक है। इसके बाद अब हम बात करेंगे किसकी, इंफ्रारेड वेव्स की। तो इंफ्रारेड वेव्स जो होती है वो उनकी कितनी होती है लेंथ बोले तो ten to the power minus five, ठीक है। देखिए छोटे होते जा रही हैं, आपकी जो लेंथ है ये लेंथ कैसी है, छोटी होती जा रही है धीरे धीरे। वेवलेंथ जो क्या है वो छोटी होती जा रही है, पहले रेडियो फिर माइक्रो फिर उसके बाद इंफ्रा। इंफ्रा की क्या है range, ten to the power minus five. देख रहे हैं आप किस तरीके से एक्सपोनेंशियल ये छोटी हो रही है। अब इसके बाद इंफ्रा के बाद कौन सी आती है, विजिबल। विजिबल रेंज जिसमें हम काम कर रहे हैं, विजिबल रेंज कितनी होती है, point five into ten to the power minus six रहती है। कौन सी रेंज है ये, ये है विजिबल। विजिबल के बाद कौन सी आ रही है अब हमारी, धीरे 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 छोटी होती जा रही है। जो रेडियो वेव्स रहेंगी वो किस किसके साइज की होती है, बिल्डिंग्स के साइज की। फिर माइक्रोवेव्स की बात करो तो किसके साइज की हो सकती है, माइक्रोवेव की स्टार्टिंग्स की बात करेंगे हम तो ह्यूमन के बराबर होगी, और धीरे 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 करते करते किसके बराबर हो जाएगी, एक छोटे से इंसेक्ट के बराबर, ठीक है। और उसके बाद और आगे जाएंगे तो क्या हो जाएगी, जो विजिबल है और इंफ्रारेड है ये कैसी रहेंगी, बिल्कुल पिन पॉइंट के बराबर, इतनी पतली पतली वेव्स रहेंगी, हमें दिखाई नहीं देंगी, ठीक है। विजिबल, विजिबल जो रहेगी, विजिबल वेव्स भी रहेंगी वो इतनी छोटी छोटी रहेंगी प्रोटोजोआस के बराबर, जो हमको नेकेड आई से नहीं दिखते हैं, ठीक है। अब विजिबल के बाद कौन सी आती है, विजिबल के बाद आएगी अल्ट्रावायलेट। तो अल्ट्रावायलेट की क्या रहेगी रेंज, अल्ट्रावायलेट की जो रेंज है वो रहेगी ten to the power minus eight. देखिए माइनस सिक्स था, अभी टेन टू दी पावर कितना हो गया, माइनस एट हो गया। और अल्ट्रावायलेट रेज रहती है वो किसके बराबर दिखती है, वो दिखती है एक छोटे से एटम के बराबर, ठीक है। जो यूवी रेज रहेंगी वो किसके बराबर दिखेंगी, छोटे से एटम के बराबर। अब कौन सी रेज बची, एक्स रेज। एक्स रेज क्या हो जाएंगी, धीरे धीरे हम जैसे जैसे बढ़ रहे हैं क्या होती जा रही है, लेंथ और छोटी होती जा रही है। तो इसकी जो है ten to the power minus ten इतनी छोटी रहती है ये, ठीक है। ये एटम, ये भी एक एटम जैसी रहेगी। देखिए अल्ट्रावायलेट जो रहती है, अल्ट्रावायलेट रहेगी एक मॉलिक्यूल्स के बराबर, ठीक है। ये किसके बराबर रहेगी, किसी मॉलिक्यूल्स के बराबर। वहीं पे अगर एक्सरेज की बात करें तो वो क्या है, किसके बराबर रहेगी, एक एटम के बराबर, ठीक है, ten to the power minus ten. अब इसके बाद वाली जो है वो कौन सी है, लास्ट वाली वेव हमारी गामा वेव। गामा वेव क्या है, सबसे शॉर्टेस्ट, सबसे छोटी वेव है, ठीक है। तो जो गामा वेव है वो किसके जैसी कितनी बड़ी होगी, वो किसी न्यूक्लियस के बराबर होगी, ठीक है। एटम का भी सबसे अंदर वाला सबसे छोटा पार्ट, क्या साइज होगा इसका, ten to the power minus twelve. तो ये हमने देखा कि ये जो वेव्स हैं बड़े से छोटे की तरफ कैसे जा रही हैं, इनकी वेवलेंथ कितनी होती है, ये सब किस में बात कर रहे हैं हम, मीटर्स में बात कर रहे हैं, ठीक है। किस में बात कर रहे हैं ये सब, हम मीटर्स में बात कर रहे हैं। सबसे बड़ी वेव रेडियो वेव, उससे छोटी माइक्रोवेव, उससे छोटी इंफ्रा, फिर विजिबल, फिर अल्ट्रावायलेट, एक्सरेज और गामा। रेडियो वेव बिल्डिंग्स के बराबर होती है, फिर माइक्रोवेव जो ह्यूमंस के बराबर होंगी, फिर इंफ्रारेड इंसेक्ट्स के बराबर होंगी, विजिबल रेज जो है वो किसके बराबर होंगी, किसी पिन पॉइंट के बराबर होंगी, फिर अल्ट्रावायलेट जो आएगी वो प्रोटोजोआ के बराबर होगी, एक्स रेज जो होंगी वो किसके बराबर होंगी, मॉलिक्यूल्स, और गामा रेज होंगी वो न्यूक्लियस के बराबर होंगी, ठीक है। तो ये हमने बात की डिफरेंट डिफरेंट वेव्स और वो क्या उनका साइज एक्चुअल में होता है, ठीक है। अब इसके आगे हम देखेंगे इनके यूजेस, एक एक करके अब हमें देखने हैं कि इनके क्या क्या यूजेस होने वाले हैं, ठीक है। तो यूजेस देखते हैं हम। पहला जो है हमारे पास क्या है, सबसे पहली वेव जो है वो रेडियो वेव। इसका नाम ही रेडियो वेव क्यों पड़ा है, क्योंकि ये कम्युनिकेशन के लिए यूज होती है। सिंस इसका लैम्डा क्या है, सबसे ज्यादा है, इसकी वेवलेंथ क्या है, सबसे ज्यादा है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होने वाली है, सबसे कम होने वाली है, मिनिमम फ्रीक्वेंसी होगी। अगर लैम्डा सबसे ज्यादा है तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी, मिनिमम होगी, ठीक है। अब अगर आपको एक सैटेलाइट से दूसरे सैटेलाइट के बीच का डिस्टेंस अगर मेजर करना है, ठीक है, तो आप क्या करते हैं उसके लिए जो जीपीएस होता है, जो जीपीएस होता है वो जीपीएस इस चीज में हेल्प करता है। जीपीएस क्या करेगा, जो जीपीएस है वो एक एक सैटेलाइट और दूसरे सैटेलाइट के बीच में रेडियो वेव ट्रेवल करने में कितना टाइम लगा रही है, उस टाइम के हिसाब से जीपीएस आपको बता देगा कि दो सैटेलाइट के बीच में कितना डिफरेंस है, ठीक है।
और इसके अलावा एक और चीज, जो रेडियो रहता है वो कैसे कैच करता है, जो रेडियो रहता है वो कैसे कैच करता है सारी वेव्स को, एंटीना के थ्रू। आपने देखा है पहले के जमाने में जो रेडियोज होते थे उसमें बहुत बड़ा एंटीना लगा होता था। आज भी आप बहुत सारी कार्स देखेंगे तो उसके बाहर एंटीना लगा होता है, जो क्या कैच करता है, ये वेव्स को कैच करता है, इनकी फ्रीक्वेंसी कैच करता है, ठीक है। तो ये रेडियो का काम क्या रहता है, जो वेव्स है उनको कैच करना और कैच करने के बाद उन वेव्स को किसमें कन्वर्ट कर देना, साउंड वेव में, ठीक है। तो ये जो वेव रहती है ये वेव किसमें कन्वर्ट हो जाती है, साउंड वेव में कन्वर्ट हो जाती है। अब इसके अलावा एक और चीज है, आपने देखा होगा कि आप चैनल चेंज करते हैं, जब आप चैनल चेंज करते हैं रेडियो का तो आपको डिफरेंट डिफरेंट क्या मिलती है, फ्रीक्वेंसीज मिलती है। डिफरेंट फ्रीक्वेंसी पे डिफरेंट गाने बजते हैं, तो वो फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है। It means कि ये जो वेवलेंथ है वो क्या होने वाली है, चेंज होने वाली है। कुछ बड़ी वेवलेंथ होगी उस पर कुछ अलग गाने बज रहे होंगे, उससे छोटी वेवलेंथ होगी उस पर क्या हो रहा होगा, कुछ अलग गाने बज रहे होंगे, ठीक है। तो ये हमने बात की किसकी, अभी रेडियो वेव की। अब इसके थोड़ा सा आगे बढ़े तो क्या आती है, माइक्रोवेव। माइक्रोवेव का यूज कहाँ कहाँ पे होता है, देखिए माइक्रोवेव का जो रीजन है वो बहुत ज्यादा ही वाइड है। रेडियो मतलब रेडियो में तो बहुत बड़ी बड़ी वेव्स हैं, रेडियो से थोड़ी छोटी वेव माइक्रोवेव, और इंफ्रारेड क्या हो जाती है, और ज्यादा छोटी हो जाती है। तो इंफ्रारेड मतलब इंफ्रारेड से भी थोड़ी बड़ी वेव्स। तो इसका जो इसका जो रेंज रहता है वो सबसे ज्यादा, हमको सबसे ज्यादा वाइड मिलेगा। इसका यूज भी क्या रहता है, सबसे ज्यादा ज्यादा यूज रहता है। इसके साथ साथ में अब हम इसको कहाँ यूज करते हैं, आपने नाम सुना होगा एम आर आई, सुना है सभी ने नाम? जब डॉक्टर्स को समझ नहीं आता कि आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है, आपकी बॉडी में कौन से पार्ट में क्या फिजिकल प्रॉब्लम है, तो वो क्या बोलता है, आप एमआरआई करवा लीजिए। क्या फुल फॉर्म होता है एमआरआई का, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। इस मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग में क्या होता है, ये क्या यूज करती है, ये शॉर्ट रेडियो वेव्स यूज करती है। शॉर्ट रेडियो वेव्स को हम माइक्रोवेव्स ही बोल सकते हैं। शॉर्ट रेडियो वेव्स मतलब जो यहाँ पे कहीं पे आ रही होंगी, ठीक है। तो इन शॉर्ट वेव्स को हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। किसके साथ यूज करते हैं, इनको अकेला यूज नहीं करते, इनको एक मैग्नेट के साथ यूज करते हैं। मैग्नेट के साथ अगर हम इन वेव्स को यूज करते हैं तो हमें क्या मिलती है, एक इमेज मिलती है, इमेज मिलती है। जब भी आपने एमआरआई कभी करवाया होगा तो डॉक्टर आपको बहुत बड़ी सी फाइल देता है, उस बड़ी सी फाइल में बहुत सारी इमेजेस रहती हैं। आपको वो इमेज समझ तो नहीं आती, बट हाँ इतना समझ में आता है कि हाँ कुछ है, कुछ हुआ है, बॉडी पार्ट से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये क्या है, ये वही वेव्स है, उन वेव्स के थ्रू और मैग्नेट के थ्रू क्या हुआ है, हमको एक इमेज मिली है, ठीक है। तो ये वो इमेज है। चलिए अब हम आगे बात करते हैं किसकी, आगे बात करते हैं और माइक्रोवेव की, कि माइक्रोवेव को और कहाँ यूज करते हैं। माइक्रोवेव का सबसे सिंपल यूज तो आपको पता ही है, माइक्रोवेव, हाँ माइक्रोवेव ओवन आपने सुना होगा नाम। माइक्रोवेव ओवन में क्या करते हैं, इस माइक्रोवेव्स का यूज करके क्या खाना को गर्म कर सकते हैं। और जो खाना गर्म होता है माइक्रोवेव ओवन में वो किससे होता है, कौन सी प्रिंसिपल से होता है, कंडक्शन प्रिंसिपल, जो हमने पिछली वीडियो में देखा था कंडक्शन प्रिंसिपल को। इसके अलावा और भी इस माइक्रोवेव का यूज है, किस चीज में यूज होता है, R A D R, radar नाम सुना है सबने, रेडार। ये रेडार जो है, ये जो रेडार है, ये रेडार का यूज भी कहाँ होता है? रेडार का यूज आपने जनरली, मैंने पिछली क्लास में भी बताया था कि रेडार का यूज वहां होगा जहां पे आपको स्पीड की बात करनी है, जहां पे भी आपको वेलोसिटी की बात करनी है। तो देखिए रेडार का फुल फॉर्म क्या है? Radio detection and ranging. Radio detection and ranging मतलब ये बात करती है किस किस चीज की, ये रेडियो वेव को डिटेक्ट करती है, साथ साथ में ये रेंज की बात करती है कि कोई भी चीज है उसकी क्या वेलोसिटी है, ठीक है। तो आपको जितने भी इंस्ट्रूमेंट दिखेंगे जो कि वेलोसिटी मेजर करते हैं किसी चीज की, हो सकता है कोई क्रिकेटर की बॉल की वेलोसिटी हो, या फिर हो सकता है आपकी हाई स्पीड में कार जा रही है उस कार की वेलोसिटी हो, या फिर अगर कार की रेस हो रही है उसमें वेलोसिटी बतानी हो, तो वहां पे क्या होता है, रेडार का यूज होगा, ठीक है। तो इसमें भी हम कौन सी वेव यूज करने वाले हैं, माइक्रोवेव। तो माइक्रोवेव का क्या है, बहुत वाइडली यूज होती है, ठीक। अब माइक्रोवेव के बाद क्या आता है, इंफ्रारेड वेव्स। माइक्रोवेव और रेडियो वेव की हमने बात कर ली, रेडियो वेव कम्युनिकेशन में होगी, माइक्रोवेव जनरली स्पीड मेजर करने के लिए होती है और मेडिकल में भी होती है, मेडिकल भी यूज है इसका। अब आती है बात माइक्रोवेव की। माइक्रोवेव क्या होगी, सॉरी इंफ्रावेव की। इंफ्रावेव जो क्या होगी, माइक्रोवेव से थोड़ी सी शॉर्ट होगी। शॉर्ट होने के साथ साथ जब अगर वेव आपकी शॉर्ट हो रही है तो उसकी क्या फ्रीक्वेंसी क्या होती है, ज्यादा होती है। It means कि जो इंफ्रारेड वेव्स रहेंगी उनकी फ्रीक्वेंसी क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी, ठीक है। अब देखिए आपको जब सन की रेज आप तक आती है, जब सन की रेज आप तक आती है तो आपको थोड़ा गर्म फील होता है अपने हाथ पर, अपनी बॉडी पर। ये जो आपको गर्म जो फील हो रहा है आपकी बॉडी पर, टेम्परेचर हाई फील हो रहा है, ये टेम्परेचर हाई किसकी वजह से फील हो रहा है, इंफ्रारेड वेव की वजह से। किसकी वजह से फील होगा, इंफ्रारेड वेव्स की वजह से। तो आपको जो भी हॉटनेस फील होती है वो जनरली जो वेव्स रहती है जो आपको गर्माश दे रही है वो कौन सी होती है, इंफ्रारेड वेव्स होती है, ठीक है। और इसके अलावा इंफ्रारेड वेव्स और कहाँ से मिलती है, आप घर में हीटर्स यूज करते हैं, वो जो हीटर्स यूज करते हैं वो भी क्या है, उसमें से भी क्या निकलती है, इंफ्रारेड वेव्स निकलती है, ठीक है। तो हमने इंफ्रारेड वेव्स का यूज देख लिया। इंफ्रारेड वेव्स जो है वो हमारी बॉडी से भी निकलती है, ठीक है, क्योंकि हम भी तो वो एनर्जी ले रहे हैं जो सन एनर्जी दे रहा है, वो सन एनर्जी हम कैच कर रहे हैं, और वो कैच करने के बाद आ, हमारा जो ब्लड है, ब्लड है या बॉडी, हम उसको ही बोलते हैं कि क्या है, हम हॉट ब्लड एनिमल है। हम्म, हॉट ब्लड एनिमल क्यों बोला जाता है, इसीलिए बोला जाता है क्योंकि हम भी जो है इंफ्रारेड वेव्स एमिट करते हैं, ठीक है, थर्मल वेव्स एमिट करते हैं। तो अब हम बात करते हैं किसकी, इंफ्रारेड वेव्स की बात हो गई कि जो भी जितने भी हीटर्स वगैरह हैं उसमें भी इंफ्रारेड वेव्स एमिट होती हैं, मतलब इंफ्रारेड वेव्स वहां एमिट होंगी या फिर वहां से निकलेंगी जहां पे हमको गर्मी दिखाई देती है, जो बहुत ज्यादा हॉट चीजें होंगी, ठीक है। इसके बाद अब हम आगे जाते हैं किस पे, विजिबल लाइट पे। विजिबल लाइट क्या होगा, विजिबल लाइट में भी सिंपल वही चीज है। अब आप इंफ्रारेड वेव से भी कहाँ आ गए, कम रेंज में आ गए, बहुत कम रेंज आ गई है। जो विजिबल लाइट की रेंज है वो क्या है, बहुत ज्यादा कम है। लेकिन अगर इंफ्रारेड वेव से इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो क्या होगी, ज्यादा होगी। अगर इसकी वेवलेंथ जो है इंफ्रा से कम है, it means इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी, ज्यादा होगी, ठीक है।
सिर्फ यही वो पोर्शन है, विजिबल पोर्शन जो आप देख रहे हो ना, सिर्फ विजिबल पोर्शन ही वो पोर्शन है जो कि हम देख सकते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का वो पोर्शन जो हम देख सकते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, विजिबल लाइट या विजिबल वेव्स, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का वो पोर्शन जो विजिबल है वो कौन सा पोर्शन है, वो ये पोर्शन है जो हम अपनी आंखों से देख सकते हैं। अब इस पोर्शन में सबसे लॉन्गेस्ट वेवलेंथ कौन सी होती है? सबसे लॉन्गेस्ट वेवलेंथ कौन सी होगी जो यहाँ पे होगी? यहाँ पे होता है रेड। कौन सी वेवलेंथ होती है यहाँ पे? रेड होती है, ठीक है, लॉन्गेस्ट वेवलेंथ है। फिर धीरे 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 करते करते कौन सी जाएगी? शॉर्ट होती जाएगी। तो जो सबसे शॉर्टेस्ट होती है वो कौन सी होती है? वॉयलेट होती है। इन दोनों को मैंने यहाँ पे लिखा, इन दोनों को आपको याद रखना है, इन दोनों का यूज अभी आगे होने वाला है, ठीक है। तो लॉन्ग लॉन्गेस्ट कौन सी है? लॉन्गेस्ट वेवलेंथ रेड है और शॉर्टेस्ट कौन सी है? वॉयलेट है, ठीक है। अब अगर लॉन्गेस्ट है और शॉर्टेस्ट है तो आपको ये भी पता होगा कि फ्रीक्वेंसी किसकी ज्यादा होने वाली, किसकी कम होने वाली है। इसका अगर लैम्डा ज्यादा है, वेवलेंथ ज्यादा है, तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी इसकी? कम होगी। वहीं पे अगर वॉयलेट की बात करें तो वॉयलेट का lambda as compare to red क्या है? ज्यादा है, सॉरी कम है, तो वहीं पे इसकी क्या होगी? फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी as compare to red colour, ठीक है। जो आप विजिबल वेव्स देख रहे हैं, विजिबल पोर्शन देख रहे हैं, वो क्या है? वो मिक्सचर है। किसका मिक्सचर है वो? वो बहुत सारी लाइट्स का मिक्सचर है, जिसमें कौन कौन सी लाइट आती है, जिसको हमने पढ़ा है ना विबग्योर, वो विबग्योर जो है ब्लू भी आती है, रेड भी आती है, ठीक है। ब्लू आएगी, रेड आएगी, और कौन कौन सा कलर होता है? ऑरेंज भी होता है। तो ये जो विबग्योर में जितने भी कलर्स हैं, ये सारे कलर्स क्या होते हैं? एमिट होते हैं। सबसे पहले ये विजिबल लाइट में डिफरेंट डिफरेंट कलर होते हैं, इसकी खोज किसने की थी? मिस्टर आइजैक न्यूटन ने, ठीक है। उन्होंने क्या बताया था? उन्होंने बोला था कि ये जो वेव्स जब जा रही हैं, ये जो व्हाइट कलर की वेव है, ये क्या है? मिक्सचर है। किसका मिक्सचर है? ये मिक्सचर है डिफरेंट डिफरेंट लाइट्स का, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट लाइट्स का मिक्सचर है। और इसको प्रूफ करने के लिए बाद में एक प्रिंसिपल भी, एक जो एक एक्सपेरिमेंट है जो हम सब ने हमारे कॉलेजेस में कर रखा है, आप सबने किया होगा। लाइट को हम किसके थ्रू भेजते हैं? प्रिज्म के थ्रू भेजते हैं, ठीक है। अब वो जो प्रिज्म है, जब उससे लाइट्स निकलती हैं तो वो क्या करती हैं, वो जब बैंड होती हैं, अगर आप लाइट को या किसी भी वेवलेंथ को एक जगह से दूसरी जगह भेजेंगे तो क्या होगा, जब उनका मीडियम चेंज होगा, अभी लाइट किस में, एटमॉस्फेयर में थी, बीच में किस में जाएंगी, प्रिज्म में जाएंगी, और फिर यहाँ पे एटमॉस्फेयर है। जब लाइट ट्रेवल करेगी और उसका मीडियम क्या होगा, चेंज होगा, तो वो क्या करती है, बेंड करती है, ठीक है। वो बेंड कैसे करती है, उसका रिफ्रैक्शन कैसे होता है, वो भी हम आगे पढ़ने वाले हैं। लेकिन अभी हमको क्या देखना है कि ये जब लाइट गिर रही है, ये जब जाके रिफ्रैक्ट हो रही है, रिफ्रैक्शन हो रहा है इनका, ये बैंड हो रही है, तो ये बैंड जब होंगी तो ये कैसे होंगी, ये अपनी वेवलेंथ के हिसाब से बैंड होती है, ठीक है। तो पहले रेड लाइट, सबसे पहले जो बैंड होगी वो रेड लाइट बैंड होगी, और आखिरी में जो होगी वो वॉयलेट बैंड होगी, ठीक है। तो ये किस पे डिपेंड कर रहा है, हमारा वेवलेंथ पे डिपेंड कर रहा है।
ठीक, तो हमने अभी क्या बात की कि रेड वेव जो है उसकी फ्रिक्वेंसी कम होगी एज कंपेयर टू वॉयलेट। ठीक, अब हम आगे देखते हैं आगे कौन सी है हमारी rays, ultraviolet. Ultraviolet rays जो है वो क्या है, हैं तो बहुत हार्मफुल, बट कहीं कहीं पे क्या है, बहुत यूजफुल भी है। सिंस ये क्या है, शॉर्टर वेव्स है, तो देखिए जैसे जैसे वेव शॉर्ट होती जा रही है, मिस्टर प्लैंक्स ने हमें क्या बताया था, हमने जब प्लैंक थ्योरी की बात की थी तो मिस्टर प्लैंक ने हमको बोला था कि ये जो वेव्स हैं, ये वेव्स क्या है, इनके पास क्या है, पॉकेट्स ऑफ एनर्जी है, बंडल्स ऑफ एनर्जी है। ये जो बंडल्स हैं एनर्जी के, ये बंडल्स क्या करते हैं, ये जो बंडल है एनर्जी के, ये एनर्जी एक्सप्लोड करेंगे। तो ये जो बंडल है, ये जो एनर्जी है वो क्या रहती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहती है किसके, वेवलेंथ के। It means sorry directly proportional रहेगी वेवलेंथ के। जितनी वेवलेंथ क्या रहेगी, जितनी छोटी रहेगी एनर्जी उतनी ज्यादा रहेगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा। जितनी ज्यादा वेव, जितनी छोटी वेवलेंथ उतनी ज्यादा एनर्जी। ठीक है, तो आप देखिए जैसे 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 आपकी ये जो रे ये है आपका वेव्स, वेव्स छोटी होती जा रही है, जैसे जैसे वेवलेंथ आपकी कम होती जा रही है। हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था क्यू का, क्यू में जो हमने फॉर्मूला देखा था उसमें क्या था कि जैसे जैसे आपकी वेवलेंथ छोटी होती जाएगी उसकी एनर्जी रहेगी उतनी ज्यादा हाई होती जाएगी। जैसे फ्रिक्वेंसी बढ़ती जा रही है वैसे ही क्या हो रहा है, एनर्जी भी बढ़ती जा रही है। तो जैसे यहाँ पे अल्ट्रावायलेट को आप देखेंगे तो अल्ट्रावायलेट की क्या है, फ्रिक्वेंसी क्या है, बहुत ज्यादा है। फ्रिक्वेंसी ज्यादा मतलब उसकी एनर्जी भी क्या होगी, बहुत ज्यादा होगी। It means ये हाई एनर्जी कैरी करता है। अल्ट्रावायलेट रेज जो है वो हाई एनर्जी कैरी करते हैं। सबसे कम एनर्जी कौन कैरी करेगा, रेडियो वेव, उससे ज्यादा एनर्जी माइक्रोवेव, फिर इंफ्रारेड, ऐसी करके अल्ट्रावायलेट जो है रेज वो बहुत ज्यादा एनर्जी कैरी करते हैं। ठीक है, तो ये जो एनर्जी रहती है, ये एनर्जी हम कहाँ कहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो सबसे जो कॉमनली हम यूज करते हैं यूवी रेज को, आपने सुना होगा कि यूवी रेज को हम बैक्टीरिया किल करने के लिए यूज करते हैं। ठीक है, बैक्टीरियाज को किल करने के लिए हमको हम यूवी रेज का यूज करते हैं। और कहाँ कहाँ पे यूज करेंगे हम, बैक्टीरियाज के अलावा आपने देखा होगा आपका जो वाटर फिल्टर है उसमें भी यूवी मेथड लिखा आता है आजकल कि यूवी मेथड है इस वाटर प्यूरिफायर में। तो वो यूवी मेथड का क्या मतलब है कि जो वाटर आ रहा है उसमें जो भी माइक्रोब्स हैं, जो भी हार्मफुल बैक्टीरियाज वगैरह हैं, वो क्या होगा, वो ये अल्ट्रावायलेट के थ्रू रिमूव हो जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा जो डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर्स जितने भी इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं ऑपरेशंस वगैरह के लिए, तो वो क्या हो जाते हैं, इन्फेक्टेड हो जाते हैं। बट क्या डॉक्टर हर बार नए इंस्ट्रूमेंट खरीदते हैं क्या? नहीं, हर बार वो नए इंस्ट्रूमेंट नहीं खरीदते, वो उसी इंस्ट्रूमेंट को फिर से यूज करते हैं। तो क्या वो वैसे ही लाके फिर से यूज कर लेंगे? नहीं। क्या वो पानी से धोके यूज कर लेते हैं? नहीं, वो पानी से धोके भी उस इंस्ट्रूमेंट्स को यूज नहीं करते। क्यों? क्योंकि पानी के धोने से सारे जो बैक्टीरियाज हैं वो किल नहीं होते। बैक्टीरियाज जो रहेंगे, जो जर्म्स रहेंगे, वो उस इंस्ट्रूमेंट पे रह सकते हैं। इसीलिए वो क्या करते हैं, यूवी मेथड का यूज करते हैं। वो भी ये जो यूवी रेज है, यूवी रेज की हेल्प से क्या करते हैं, इसको स्टेरिलाइज करते हैं। ठीक है, तो यूवी रेज की हेल्प से क्या हो गया, स्टेरिलाइजेशन भी होता है। स्टेरिलाइजेशन के अलावा और क्या होता हो सकता है, देखिए।
जो कभी मसा वगैरह होता है वो रिमूव करने के लिए भी यूवी रेज का यूज किया जाता है, ठीक है। और इसके अलावा और क्या रहेगा, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप यूवी रेज के ज्यादा कांटेक्ट में आएंगे तो हो सकता है आपकी स्किन जो है वो क्या हो जाए, बर्न हो जाए, या फिर आपको क्या हो सकता है, कैंसर तक हो सकता है। आपने सुना होगा कि ज्यादा यूवी रेज के एक्सपोजर में किसी किसी को कैंसर हो जाता है, ठीक। लेकिन एक इसके इंपॉर्टेंट इसका फायदा भी है। आप यूवी रेज जो है वो क्या करती है, यूवी रेज जो है वो क्या करती है, यूवी रेज आपकी बॉडी में विटामिन डी को एब्जॉर्ब करने के लिए हेल्प करती है, ठीक है। क्या हेल्प करती है, विटामिन डी को एब्जॉर्ब करने के लिए। तो ये आपके बोन्स के लिए और टीथ के लिए क्या एक तरीके से बहुत अच्छी भी है। जो आपको सन से मिल रही है यूवी रेज, जो लिमिटेड लिमिटेड यूवी रेज मिल रही है, क्योंकि ज्यादातर यूवी रेज तो किसने, ओजोन ने एब्जॉर्ब कर ली है, तो आपको जो लिमिटेड यूवी रेज मिल रही है, तो यूवी रेज की बात कर रहे हैं। यूवी रेज में क्या है, एक इसका बेनिफिट पॉइंट मैंने बताया कि ये जो है क्या करता है, ये हेल्प करता है हमको विटामिन डी एब्जॉर्ब करने के लिए। It means जो यूवी रेज है वो आपको क्या हेल्प कर रही है कि आप विटामिन डी को एब्जॉर्ब कर पाए। देखिए जो मेन विटामिन, जो मेन यूवी रेज है वो तो क्या हो गया, जनरली आपको किसने एब्जॉर्ब कर लिया, आपका ओजोन लेयर ने। तो आपको ये जो यूवी रेज मिलते भी हैं तो ये बहुत ही लिमिटेड लिमिटेड मिलते हैं, ठीक है। तो ये जो लिमिटेड है हो सकता है कुछ कुछ आपके लिए बेनिफिशियल भी है, इसीलिए आपको डॉक्टर बोलता है कि आप विटामिन डी लीजिए। और विटामिन डी की कमी हो जाती है तो डॉक्टर्स क्या बोलते हैं, आपको ऊपर से अब आपको देंगे सप्लीमेंट्स वगैरह देंगे विटामिन डी के लिए। और अगर विटामिन डी नहीं रहता तो वो क्या कहते हैं कि जो कैल्शियम है वो भी एब्जॉर्ब नहीं होगा, ठीक है। तो ये हो गए विटामिन डी और अल्ट्रावायलेट की बात। अब नेक्स्ट जो रेज है वो कौन सी रेज है, एक्स रेज है। एक्स रेज किससे शॉर्टर होंगी, अल्ट्रावायलेट से शॉर्टर होंगी, बट स्टिल गामा से बनी है। It means इसमें क्या है, और ज्यादा हाई एनर्जी है। हाई एनर्जी है तो ये क्या कर सकती है, ये किसी भी चीज को पेनिट्रेट कर सकती है। पेनिट्रेट करके मतलब आर पार जा सकती है, एक मेटल शीट के भी आर पार जा सकती है। कौन सी रेज की बात कर रहे हैं हम, एक्स रेज की, ठीक है। इसकी वेवलेंथ कम है, it means इसमें एनर्जी ज्यादा है, इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, बहुत ज्यादा है। तो ये बहुत ज्यादा अमाउंट में क्या लेके घूमती है, एनर्जी लेके घूमती है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात आती है, इसका सबसे कॉमन यूज तो हमने देख रखा है एक्सरेज। तो एक्सरेज काम कैसे करते हैं, एक्सरेज क्या करते हैं, जब ये एक्सरेज आपके ऊपर डाले जाते हैं, इसकी रेज जब आपके बॉडी के ऊपर पड़ती हैं तो ये क्या करता है, जो हमारे टीथ है और हमारे बोन्स है, ये इन रेज को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। ये जो रेज रहेंगी इनको क्या कर लेंगे, एब्जॉर्ब कर लेंगे। और एब्जॉर्ब करने के बाद जब ये इमेज बनती है तो जो जहां जहां पर एक्सरेज एब्जॉर्ब हुई है वो, वो जगह चमकने लगती है, वो ब्राइट ब्राइट दिखने लगती है हमको, ठीक है। इसीलिए आपने देखा होगा कि कहीं कहीं पे ब्लैक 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 दिखता है एक्सरेज में और कहीं कहीं पे ब्राइट ब्राइट लाइन दिखती है। जो जॉइंट्स रहेंगे, जो आपकी बोन्स रहेंगी वो कैसी रहेंगी, ब्राइट दिखेंगी। वहीं पे कुछ कुछ पार्ट्स दिखेंगे आपको बिल्कुल ब्लैक। It means जहां पे ब्राइट ब्राइट कलर दिख रहा है वहां पे एक्सरेज जो है एब्जॉर्ब हुई है, और जहां पर आपको ब्राइट कलर नहीं दिख रहा मतलब वहां पे एक्सरेज जो है वो एब्जॉर्ब नहीं हुई है, ऐसे कैसे निकल गई है, ठीक है।
और इसके साथ साथ में आपको ये चीज भी पता होना चाहिए कि ये जो एक्सरेज होती हैं ये हमारे लिए हार्मफुल है। तो जहां पर एक्सरे जो करता है, आपने देखा होगा कि वो हमेशा एक एप्रन पहने रहते हैं या फिर उनके पास एक शीट रहती है, वो शीट को रखते हैं। वो शीट को क्यों रखते हैं? क्योंकि अगर आप ज्यादा एक्सरे से एक्सपोज होंगे तो उस एक्सपोजर के कारण आपको कैंसर भी हो सकता है। इसीलिए जो प्रेग्नेंट लेडीज रहती हैं उनको क्या करते हैं, एक्सरे कराने का मना कर देता है डॉक्टर कि आप एक्सरेज नहीं करवाएंगी। वहीं पे वो अल्ट्रासाउंड करवा सकती हैं बट एक्सरेज नहीं करवा सकती। It means कि जो एक्सरेज है वो क्या है, बहुत ज्यादा हार्मफुल है। हो सकता है कि वो, वो जो बेबी है उसके लिए भी बहुत हार्मफुल रहे, इसीलिए एक्सरेज का डॉक्टर मना करते हैं। अब आगे हम बात करते हैं कि ये जो एक्सरे है और कहाँ यूज होता है, ये हमारे इंजीनियरिंग में भी यूज होता है। देखिए बहुत सारी जगह पर क्या रहेगा ना, आ, हो सकता है बहुत सारी इंडस्ट्रीज हो जहाँ पे हो सकता है कोई बॉल की इंडस्ट्री है या फिर हमारी कंक्रीट की इंडस्ट्री है। तो यहाँ पे बहुत सारी, मान लीजिए एक बहुत बड़ी कंपनी है जो स्लैब्स बनाती है, अभी आपकी स्लैब्स बना रही है या फिर हो सकता है आपके कॉलम्स बना रही है। तो अगर हमें मान लीजिए चेक करना है कि इस कॉलम में कोई क्रैक तो नहीं है, क्योंकि अगर कोई बड़ी कंपनी है तो उसके ऊपर बहुत ज्यादा जिम्मेदारी है। वो अगर आपका कॉलम से आपने कोई भी चीज भेजी है उस इंडस्ट्री ने और अगर उसमें कुछ क्रैक्स आ जाते हैं तो आप क्या उस कंपनी से दोबारा कभी सामान लेंगे? और वो भी छोड़िए, अगर आपका घर गिर जाता है तो वो किसके ऊपर आने वाला है, अल्टीमेटली वो कंपनी के ऊपर ब्लेम आएगा। तो वो जो अगर हमको एक कॉलम है वो तो बन गया है, तो हम उसे तोड़ के थोड़ी ना चेक करेंगे उसमें क्रैक्स है या नहीं, तो कैसे चेक करेंगे? हम चेक करते हैं एक्सरेज के थ्रू। ये जो एक्सरेज रहते हैं क्या करते हैं, हम जब इन एक्सरेज को उस कॉलम के ऊपर से पास करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो जितने भी क्रैक्स है वो क्या करते हैं, डार्क अपीयर करते हैं। जैसे मान लीजिए ये एक क्या है, एक स्लीपर है, ठीक है। स्लीपर पता है ना सबको, वो जो पटरी के नीचे लगाते हैं स्लीपर्स, व्हाइट व्हाइट कलर की होती है, वो स्लीपर है। अब वो स्लीपर है, स्लीपर हमने बना लिया, अब हमें इसे चेक करना है, तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक्स रेज डालेंगे। जब इसके ऊपर एक्स रेज जाएंगी तो अगर यहाँ पे कहीं पे भी क्रैक्स होते हैं तो वो, वो क्रैक्स जब वो एक्सरे की इमेज बन के आती है तो उसमें वो बिल्कुल डार्क ब्लैक कलर के दिखेंगे। तो जहां जहां पे भी डार्क ब्लैक कलर दिखा तो हम समझ जाएंगे कि क्या है, ये डार्क ब्लैक कलर के क्रैक्स है। तो हम क्या कर देंगे, इसको रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये और, और भी चीजों के लिए हो सकता है, जैसे मान लीजिए कोई कंपनी है टेनिस बॉल बनाती है, अब वो टेनिस बॉल बनाती है, बहुत अच्छी कंपनी है, तो वो क्या करेगी, हो सकता है वो सारी बॉल्स को एक्सरेज के थ्रू चेक करे कि किसी में क्रैक्स तो नहीं है, क्योंकि अगर मान लीजिए किसी ने कोई गेम खेला उससे और वो बॉल जो है वो टूट गई एक ही बार में, तो वो कंपनी का नाम खराब होगा। तो इसीलिए वो लोग क्या करते हैं, एक्सरेज का यूज करके चेक कर लेते हैं कि ये बॉल में कहीं क्रैक तो नहीं है, ठीक है। तो ये बात की हमने एक्सरेज की कि एक्सरेज को हम किस तरीकों से यूज करते हैं। अब जो लास्ट रे बची है गामा रेज, अब बताइए आप वहां से लेके हम यहाँ तक आ गए, बहुत शॉर्ट वेव है, बहुत ज्यादा शॉर्ट वेव है। अब अगर ये इतनी शॉर्ट है, इसकी फ्रीक्वेंसी इतनी कम है, तो बताइए इसकी एनर्जी कितनी होगी, बहुत हाई पावर एनर्जी होगी, ठीक है, बहुत ज्यादा हाई पावर एनर्जी है इसमें। कौन सी रेज है ये, गामा रेज।
गामा रेज, ठीक है। तो ये जो गामा रेज है ये हाई हाईली एनर्जाइज रेज है, ठीक है। तो ये शॉर्टर वेव्स जो है ये हम कहाँ यूज करेंगे, इसको हम ऐसे यूज नहीं कर सकते। हमने देखा अभी हम अल्ट्रावायलेट को भी ऐसे यूज नहीं करते जनरल टर्म में, एक्स रेज को भी हम ऐसे डेली यूज में यूज नहीं करते एक्स रेज को, तो गामा को भी हम क्या करेंगे, यूज ऐसे नहीं करेंगे। गामा रेज जो है वो बहुत ही सुपरविजन के साथ यूज की जाती है। कहाँ पे यूज की जाती है, इनका सबसे इंपॉर्टेंट यूज जो है ये ऐसी ऐसी डिसीज में यूज होती है जो क्योरेबल नहीं रहती, ठीक है। जैसे कि कैंसर है, कैंसर में अगर डॉक्टर्स नहीं पता कर पा रहे कि कैंसर की कौन सी सेल के कारण कैंसर है, तो वो क्या करते हैं, ऐसी रेज को बॉडी में डालते हैं जो क्या करे, सारी सेल्स को, आपके बॉडी की सेल्स को क्या करे, मार दें, किल कर दें। तो वो जो रेज होती है वो कौन सी रेज होती है, गामा रेज होती है, ठीक है। तो ये गामा रेज के थ्रू, रेडिएशंस के थ्रू क्या करते हैं, इन सेल्स को किल किया जाता है, ठीक है। बट ये क्या है, बहुत ज्यादा हार्मफुल है और कभी-कभी यूज होती है। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो कैंसर पेशेंट्स होते हैं उनके पूरे बाल चले जाते हैं, ठीक है, उनकी स्किन का कलर भी बदल जाता है। तो ये सब क्यों हो रहा है, ये इसी के हार्मफुल इफेक्ट्स है, ठीक है। इसी के हार्मफुल इफेक्ट्स के कारण क्या होता है, उनके बाल झड़ने लगते हैं, उनकी सेल्स, अच्छी वाली सेल्स रहती हैं वो भी खत्म होती है, खराब सेल्स तो खत्म होती है, साथ साथ में अच्छी सेल्स भी खत्म होती है, ठीक है। और कहाँ कहाँ पे हमको ये देखने को मिलती गामा रेज, कहाँ मिलेगी, जब न्यूक्लियर वेपन, जब न्यूक्लियर वेपन एमिट होंगे, ठीक है, जब न्यूक्लियर वेपन एमिट करेंगे तो वो कौन सी रेज एमिट करते हैं, गामा रेज। आपने हिरोशिमा नागासाकी का सुना है, वहां पे जो हुआ था वो वहां पे आज तक लोग अभी तक भी क्या है उस चीज से पीड़ित हैं। उस चीज का जो इफेक्ट है तो उसमें कौन सी रेज निकली थी, गामा रेज निकली थी, जिसके कारण अभी भी बहुत सारे लोगों को फिजिकली बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है और अब वो उनके जीन्स में आ गई है वो चीज, ठीक है। तो वो जो जीन्स में आ गई है और जो उनको सामना करना पड़ रहा है इन सब चीजों का, तो वो क्यों सामना करना पड़ रहा है, गामा रेज के कारण। और एक और आपने मार्वल्स की एक मूवी देखी होगी जिसमें एक कैरेक्टर है हल्क, तो वो जो हल्क है वो हल्क कौन सी रेस का विक्टिम हुआ था, वो भी गामा रेस का विक्टिम हुआ था। आप अगर वो मूवी का वो पार्ट देखेंगे तो उसमें वो जो रेज आती हैं वो सडनली जो रेज और जिनको वो रोकता है तो वो कौन सी रेज है, गामा रेज। तो वो गामा रेज ही उसके ऊपर पड़ती है, जिसके बाद में वो क्या बन जाता है, हल्क बन जाता है, ठीक है। तो हमने बात कर ली है किस किस की, सारी वेव्स की बात कर ली है, सारे वेव्स के यूजेस की बात कर ली है। अब इन यूजेस के बाद हम लास्ट में चलिए ब्रीफली समरी देख लेते हैं, ठीक है। समरी में क्या देखेंगे, ये सारी वेव्स जो हैं ये कौन सी वेव्स किसके अंदर आती हैं, ये सब आती हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के अंदर। ये डिफरेंट डिफरेंट वेव्स जो हैं ये किस में आ रही है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में आ रही है, जिनकी स्पीड कितनी होती है, three into ten to the power eight metre per second. कहाँ पर होती है ये, वैक्यूम में होती है, ठीक है। इसके अलावा सारी जो डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ्स है, डिफरेंट डिफरेंट वेव्स है, इनकी क्या है, डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ्स है। जितनी ज्यादा वेवलेंथ होगी उतनी कम फ्रीक्वेंसी होगी, जितनी कम वेवलेंथ होगी उतनी ही ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी, ठीक है। दूसरी चीज, तीसरी चीज क्या है, जिसकी जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी उसमें उतनी ही क्या होगी, ज्यादा एनर्जी होगी, ठीक है। तो आज की वीडियो में हमने इतनी चीजें देखी हैं। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.